हम लोग इस समय जुड़े वे हैं कपूर काइट सेंटर से और आज आप लोग के लिए बहुती स्पेशल वीडियो आने वाला है 2000 से लेके 3000 रूपए की रेंज में हर प्राइज रेंज का 21, 22, 34, 25, 26, 27, 28, 29, 30 हर रेंज का माजा एक सेलेक्टेट माजा निकाल के रखा गया है आप लोग के लिए वो सब दिखाऊंगा किस पैटन पर डोर है और कपूर काईट सेंटर पर अगर आप लोग आना चाते हैं तो सुबह साड़े 10 बजे से लेकर रात के 12 बजे तक शौप ओपन रहती है साड़े 10 के बाद आपको जो है फिर शौप बंद नहीं मिलेगी तो बारा से पहले आप कभी भी रात में आना चाते हैं तो आपको हर आर्टिकल मिल जाएगा और जुड़े रहिएगा वीएम लखनाव काईट से वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा वीडियो उसको लाइक और शियर करिए और इस बार आप लोग के लिए बहतरीन बैग का कलेक्शन देखने को मिलेगा कपूर काईट सेंटर पर अगर आप लोग जुड़ेंगे तो बहुत ही फैंसी और कुछ इस्पेशल आर्टिकल आए वे हैं 3 इंच में, 4 इंच में, 6 इंच में हर तरह का बैग मिलने वाला है और फोल्डिंग बैग चाहेंगे तो वो भी मिलेंगे अभी बहुत सारी आपको बैग की वराइटी दिखाने वाला हूँ साथ ही में इस्पेशल वीडियो है आप लोग के लिए कुछ पतंगे और साथ में आज जो आपको मांजे दिखाऊंगा उसका एक क्रम बनावा है 2000 से लेके 3000 तक लगातार जो इंक्रीज होगा प्राइज 21, 22, 23, 24 हर प्राइज रेंज का मांजा आज आपको हमारे वीडियो में मिलने वाला है तो जुड़े रहिए का इसकिप मत करिए का हर प्राइज रेंज में कुछ इस्पेशल आर्टिकल निकाला गया है और वही दिखाया जाएगा आपको हम लोग बाबर भाई से जुड़े वे हैं बाबर भाई हमारे साथ है कपूर काइट सेंटर पर और ये फैंसी बैग आया वा है तीन इंच में पहले इसकी अलग-अलग हमको डिजाइन दिखाये बहुत सारे डिजाइन में है तो चलिए बाबर भाई हमको पहले इसका जो है हाँ ये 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 बी तीन इंच में है तीन इंच में दो वराइटी है एक फैंसी बैग है और एक ये अटैची बैग है जी इसमें उपर से इस तरीके से चेन भी लगी वी है इसका स्टाइल ठोड़ा अटैची वाला है अलग स लुक टाइप का स्टाइल है स्टाइल है जी तीन इंची में आपको मिलेगा बहुत फुसूरत बहुत है ये यह सारे फैंसी बैग है और साथ में एक अटैची बैग जो हमने दिखाया था वह अटैची बैग की वराइटी ये कलर जो डिजाइन होंगे यहां पे लगे हैं इसमें आप बहुत सारे कलर में मिलेगा आपको और वैसे ही जो फैंसी आर्टिकल है उसमें भी बहुत सारे और कलर है बाबर भाई ये फैंसी बैग हमको कितने का मिलेगा 400 रुपै का चाहे हम ये वाला ले या टैची वाला ले दोनों में से कोई भी पसंद कर लिएगा फै ले बताइए ये 500 रुपै का चैंची में ये भी अटैची वाला बैग है और वैसे ही बढ़िया आर्टिकल है और मजबूती से बनाया गया है अच्छा आर्टिकल है तो आप लोग कपूर काइट से जुड़िए गा इस समय बहुत बढ़िया बैग की वराइटी आई है और कलर आपको बहुत सारे मिलेंगे वह आप जब आप लोग विजिट करेंगे कपूर काइट सेंटर पर तो आपको देखने को मिलेगा चलिए कुछ इस्पेशल इस्पेशल चीज़े दिखा रहे है पतंग दिखाईए कौन सी स्पेशल पतंग आज सारा आर्टिकल नहीं तारीक भाई है मुरादाबाद के इसरार काइट मेकर से के नाम से स्टेंपिंग है इनकी और तौके हैं और कोई डिजाइने इसमें काला नीला तौका मिल जाएगा दोनों ठीक है काले नीले तौके हैं ओके तो बाबर भाई यह जो खुबसूरत पतंगे आप तारीक मुरा 19 रुपए इसमें प्लेन भी मिल जाएगी तोखा चाहिए हो प्लेन पतंग चाहिए हो कलर में चाहिए हो 19 रुपए प्राइस कोला है और प्राइस जानने के बाद पतंग की खुबसूरती हमेशा कोई आर्टिकल होता है जब उसका प्राइस पता चलता है कभी माता है डबल जाने माने मेकर हैं यह बाबर भाई हमारे बहुत शांदार पतंगे बनाते हैं तो इनसे बहतर कोई नी जान सकता के पतंग कैसी बनी है पतंग लगी है बहुत अच्छी पतंग बनाई गई है और उससे अच्छा हमको लगाए इसका प्राइज अच्छा प्राइज है चलिए आज सब इस्पेशल है और दिखाईए हमको बढ़े फर्मे का कंकवा है ये सचिन मोहिनी पुरुआ बढ़े फर्मे पे भी ठट्डे का लचीला पन देखिया आप कितना बढ़िया काम किया गया है बहुत ही शांदार आर्टिकल है वो देखने में पता चल ला है अपने आप में बढ़िया काम करते हैं लखनों में सचिन और कई सारे डिजाइन में मिल जाएगा ये भी उनी की है वही फर्मा वही पतंग भुटाई के साथ है और भी खुशूरत पतंग है किसी रेंज में लडाएंगे तो मज़ा आएगा जल्दी मिलेंगी नहीं आपको सिर्फ कपूर काई सेंटर पर जुड़ेंगे तब ही मिलेगा और एक क्रम से लगा दिया है 2100 रुपए से शुरुआत होगी और 21,23,24,25 जो बाबर भाई के अनुसार बढ़िया मांजे हैं आपको कपूर काई सेंटर पर वो दिखाएंगे चलिए एक बाबर भाई पहला आर्टिकल पहले हमको दोर दिखाएंगे कौन सी है यह यह हसीन लल्ला भाई की एक सेकंड रोक लिए और पहले मैं दोर दिखा दूँ परिया काम करते हैं हसीन भाई और उससे भी अच्छा होता है कापूर काई सेंटर पर प्राइज रेट ड अपने प्राइज रेंज में जो यह इनका आर्टिकल होता है बहुत अच्छा होता है बहुत बढ़िया रिजल्ट देता है बहुत डिमांडिंग मांजा है चलिए इसके बाद हम लोग अगला आर्टिकल आते हैं नासिर भारती एक सेकंड यह भी डोर मैं पहले दिखा दू नासिर भारती का है बाइस सो का अर्टिकल है और जैसा हमको बाबर भाई ने बताया है इकिस सो अब उसके बाद बाइस सो बाइस सो में बहुत सारे मांजे हैं लेकिन आपको जो बाबर भाई ने अपनी पसंद से चुन के निकाला है सच में डोर बहुत अच्छी है अपने प्राइस रेंज में और वैसे ही 21 सो में भी बहुत सारे मांजे हैं लेकिन चुने वे आर्टिकल दिखाएंगे चलिए इसके आगे बढ़ते हैं 23 सो रुपए में देखते हैं क्या आर्टिकल है जिलानी मिया इनका तो आप लोग जानते ही है जिलानी का मांजा कैसा ह क्या बात है बिल्कुल सही कह रहे हैं पुराने उस्ताद है जिलानी मिया और कुछ कहना ही नहीं एक बार दोर मैं दिखा दूँ जिलानी मिया की फिलाल मैं इतना जानता हूं कि इनकी डोरे फस के बहुत बढ़िया रिजल्ट देती है वही धर रहा है बिल्कुल जैसा मैंने कहा था थोड़ा सा घोल मूँ पे रखा है खार रखी है हलकी बहुत सही काम किया गया है फसाने के इसाप से इसमूत रखा गया है डोर को मुला सब्कीत जाना जैसाइन और कि भी आ थिनदेफरा जाना मैं वही मूशा थे यदर लिज्by से अता हूं हिर्ण दोप में काला होता अस्त हूं हुथ हो प्रखाँ काला कैसे हो गया क्या देखे मज़ा आ गया कलर और देखे यह भी वैसे ही बारीक रखा है इन्होंने दोर को अपनी दोर यह आती है यहां समनी रुखती नहीं है अच्छा तो जैसा एक रेंज में डोर को बनना चाहिए उसी रेंज की डोर है प्राइज है बढ़िया प्राइज है तो जुड़ियेगा आप लोग जो जो आइटिकल अगर मैं दिखा रहा हूं आप लोग कोई भी आइटिकल कपूर काइट से खरी दियेगा कमेंट बॉक्स में आके ब मिलने वाला है पच्छी सो में आ जाएंगे हम लोग पच्छी सो प्राइज पहले दिखा रहा हूं बहुत अच्छा लग रहा आज 21, 22, 23, 24 और पच्छी सो में ऐसे ही करम बढ़ता रहेगा आप लोग देखते रहिए और हर प्राइज रेंज का एक अपना अच्छा मांजा जी पहले मैं दोर दिखा दूँ फिर बरेली में जो हैं इमरान पहलवान के नाम से जाने जाते हैं और लाइन दक्किंग ऑफ बरेली के नाम से इनका आर्टिकल आता है काफी मेहनत कर रहा है अपनी डोरों में बिल्कुल सही कह रहा है बात और बहुत कम जगहां पे देखने को मिलेगी कितना प्राइज है इसका प्राइज है बड़ा खिलाडी आए कोई भी आए प्राइज वही रहेगा प्राइज नहीं बदलेगा और साथी में मैं ये बता दूँ कि ये कोई भी मांजा आप कपूर काइट सेंटर से अगर खरीते हैं तो पूरे बारों मास एक ओफर चलता रहता है कपूर काइट सेंटर पर हर डोर पर 2600 रुपए हर डोर पर चार पतंगे सोनु मुरादाबाद सबसे पहले हम लोग जो है ओफर वाली बात कर रहे थे कि कपूर काइट सेंटर से अगर कोई भी एक भी मांजा लेता है तो उस पर चार सोनु मुरादाबाद के पौने और एक चर्खी का कवर हमेशा मिलता है कोई भी बंडल खरी देंगे तो आपको मैं एक बात यहां पर किलियर किये देता हूँ हर डोर पर हर डोर पर चाहे वो 1600 की हो सो रुपए का लगभग डिस्काउंट हो जाता है 110 रुपए बाबर भाई ने किलियर कर दिया है 110 रुपए तो आप लोग इस बात को समझेगा कि अगर आपको ओफर चाहिए है तो प्राइज फिक्स है क्योंकि मार्जिन कम है और इसलिए या फिर आप अगर आपको छूट करानी है तो फिर ओफर आपको नहीं मिलेगा मैं पिछली बार भी बता चुका हूँ ओफर तभी मिलेगा जब इसके प्राइज पे आप लोग लेंगे कितना प्राइज है इसका 2600 रुपए कौन सा आर्टिकल है यह हम देखते हैं यह 2600 रुपए देखे मेंचन है आपर सूपर तेजस है जुवेर बेक का बहुत बढ़िया बात आज कही है बाबर भाई ने आप लोग यह समझेगा आप किसी भी मार्केट में कहीं भी शॉप से खरीदेंगे यह दोर तो प्राइज आपको यही मिलने वाला है लेकिन ओफर कोई नहीं दे रहा है यह सिव आपको मिला है कपूर काई चेंटर वो उसी प्राइज में हम लोग यहां डूबली जैसी बिलकुल नहीं रखते हैं जी जो चीज बरेली से आएगी एकदम आपको औरिजनल मिलेगी किसी के अड़े जी डूर नहीं होगी चलिए बहुत बढ़िया बात बता रहें कितना प्राइज है सूपर तेजस का 2600 रूप है ओके चलिए आगे हम लोग बढ़ जाएंगे 2600 के आगे 2700, 2800, 2900, 3000 सबरियम आजे इंतिजार कर रहे हैं वो सब दिखाता हूँ आपको हसीन भाई लल्ला भाई का नंबर वन और प्राइज मेंशन है 2700 रूप है पूरे क्रम से आपने दिखाया है 2100 से लेके अभी तक हमको सारे रेट दिखाया है बहुत बढ़िया कहने पे मत जाईए हकीकत में बता रहे हैं कि हकीकत में नंबर वन ही आर्टिकल है क्या बात है बाई वाई ये डोर का कोई जवाब नहीं होता है बिल्कुल सही कहरे कोई जवाब नहीं होता है डोर का जो पैटर्न होता है महीन काटे पे तेजधार होती है यही डोर मांगते हैं लोग बिल्कुल सही कह रहे हैं ताकि ये किसी भी बल लड़ेगी काटना मुश्किल है बिल्कुल सही कह रहा है अगर फस गई तो फिर काटना मुश्किल है चलिए कितना प्राइज बताए आपने 2700 रुपए है नंबर वन का अर्टिकल है हसीन भाई कमा जाए 2700 के बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे 2800 रुपए की प्राइज में और ये है 2800 रुपए का अर्टिकल ओके उधर से दिखाईए चर्का ज़रा ये देखिए 2800 रुपए क्या नाम है इसका पहले हम नाम दिखा दें एक बार मुस्तकीन वार्सी एहमद रजा इस्पेशल मैदानी माज़ा चलिए खोलिए पहले इसको तो मैं देखूं कि क्या इस्पेशल है क्योंकि ये नाम थोड़ा सा हमें लगता है कम जगाओं पर देखने को मिलेगा या हो तकता है कपूर काई सेंटर पर ही मिले है काला ऑटिकल का नाम आप देखिए इसका आर्टिकल का नाम है काला ओड़ा जिन देखिए बाबर भाई से जानते हैं जिन क्या करेगा बताईये पहले बताईये पतंग में जिन का क्या काम है जिन का मतलब है चलिए फिलाल डोर का धर्रा बहुत अच्छा रखा है नोंने क्या बढ़िया काम है एक जैसी बिल्कुल बढ़िया डोर है मेहनत की गई है कोटे डोर है काफी और डोर में काम किया गया है काम किया गया है वही आर्टिकल दिखा रहे हैं बाबर भाई आज अपने प्राइस के बेस्ट माझे हर प्राइस का बेस्ट माझा दिखा रहे हैं कि हर प्राइस रेंज में बहुत सारे माझे मिलेंगे अठाइसो में जाएंगे तो अभी कपूर साब किया बहुत सारी वराइटी एठाइसो की मिल जाएगी यह आगए हम लोग उन्तिस सौ में एक फिर जाना माना नाम है हसीन भाई का शिकारी नंबर वादी जरूर आईए ब बाबर भाई से जुड़िएगा और अपने प्राइस रेंज में जानिएगा कौन सी बेस्ट डोर है आपके लिए कपूर काइट सेंटर पे बाबर भाई आपको सब दिखाएंगे आर्टिकल क्या बात है बाई देखिए इस टोर के बारे में जादा कहने की जरूर नहीं है सब लोग जानते हैं और मांग के लेते हैं शिकारी नंबर वादी बिलकुल सही कह रहा है यहाँ पे कारीगर की मेहनत दिखाई भी दे रही है काफी मेहनत की गई है जैसे अभी अपने करने में तो तो करे बाद हम लोग आते हैं जी तो उन्तिसो के बाद हम लोग आएंगे थीन हजार में का पूर काई डिक हर कि में बाइंग सी पिते ही कि और यहे इससे कह सकते हैं कौसी का एक इसलिए एक आर्टिकल निकाल के दिखाया है चलिए इसको भी दिखाई हमको आज बढ़िया आपने स्टाइल से दिखाया हमको बहुत खुशी हो रही है कि इस तरीके के पहले कलर देखी कितना बढ़िया है टॉप लॉफ में भी उन्होंने कलर जो लगाया है बहुत मनलब बारिक दो को लेकिन दोर का ढ़रा जो है और दोरों से बहुत अलग दोर का ढ़रा है किसकी डोर है वाई के सी क्यारा नौसोचशबिस वाला आर्टिकल है मैं आपको यह आर्टिकल का नाम दिखा रहा हूं टी एम के लिखा रहता है यासीन छुटका एक बड़ा नाम है आप सब लोग चानते हैं किस तरीके से काम करते हैं यासीन भाई और जो डोर का ढरना यह है टॉप बलॉप वाला ही ला है जिस तरीके से मसाला बैठा है डोर के अंदर यह काम बता रहा है कम दोरे आती हैं जादा नहीं रहता क्योंकि यह कम बनाती हैं यह बात है बिल्कुल करेक्ट बात कह दिये तो इस तरीके से जब महेंगे माजे होते हैं तो उनको पता होता है कि ऐसा काम करके दिया जाता है कि वापस ना आए डूर क्योंकि फिर सबको दिक्कत होने लगेगी इतना महेंगा माजे में है और वापसी का अले को भी बहुत दिक्कत है उसमें काम ही किया जाता है मेहनत की जाती है तभी इस तरीके से जो है और मैं एक बात बता दू को टॉप ब्लॉप में जाना हो तो जब आपको पतंग बहुत रेंज में लड़ रही हो तब इसका मज़ा मिलता है छोटे पेच इसके लिए कभी रिक्मेंट नहीं करता हूँ कोई भी आर्टिकल जितने माचे दिखाएं अगर कोई पसंद आ रहे हो इधर मैंने जो है तारिक भाई की पतंग दिखाईती मुरादाबाद की और सचिन लखनव की कंकईया चलते चलते हमको और दिखा रहें कंकईया नाम लिया आपने बढ़िया नाम लिया जेडेस की पतंग है जेडेस भाई मुरादाबाद लेकि चांदारे जिसको भी चाहिए हो कपूर भाई की सौक प्राइए चाहे बढ़े चांद की हो चाहे छोड़े चांद की हो एक से पतंग है पतंग आप देख रहे हैं तो ताटे बहुत अच्छे बारे लगाएं जी औ जेडेस मुरादाबाद बिल्कुल बढ़िया क्लीन पतंग है प्राइस पता चल जाए बढ़िया हो तो और मजा आए पच्छी सुरुपए जी बढ़िया अद्धी बनाई है खुबसूरत अद्धी है कमानी ठड़ा वैसे ही लगाया कि आए तो अपने प्राइस के अनुसा सब्सक्राइब करिएगा वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा और साथ में जो खुबसूरत बैग रखे हैं ये सब आपको मिल सकते हैं लेकिन आपको कपूर काइट सेंटर पर विजिट करना पड़ेगा आना पड़ेगा छे रील का बहुत सारा आर्टिकल है सब नहीं द